सोनी में 5 टाइम प्रोटेक्शन क्या होता है और यहां पर मेरे पास यह सोनी का LED टीवी है जिसका मॉडल नमबर है 42W 700B ठीक है कॉल्ट है स्टार्ट होता है हो रहा है ग्रीन एमबर ग्रीन एमबर ओके इसका मतलब यह अपडेट मांग रहा है ठीक है इस तरह की प्रॉब्लम तब होती है जब इप्रॉम पैनल आइडी की उसमें सोनी का ही कोई सौफ्टवेर है इसे दो तरीके से ठीक कर सकते है अगर जो आइडी ओके है उसके अंदर पूरी की पूरी तो हम उस आइडी के इसाफ से जो भी मॉडल था उसका डेटा पेंड्राइव में डालके पेंड्राइव से अपडेट कर सकते है ठीक है जो कंपनी की साइड से हम लेंगे लेकिन इसमें क्या है वो तो हमें तब पता चलेगा जब हम आइसी बाहर निकाल के इसकी पैनल की इंफॉर्मेशन इसमें छपी हुई है कि नहीं वो देखेंगे ठीक है तो हम पहले आईसी निकाल लेते हैं इन दोनों में से एक है टिकॉन प्रोसेसर की प्रोग्रामिंग वाली और एक होती है जो पैनल आईडी जो मदरबोर्ड से आ रहा है यहां से इसका कनेक्शन कौन सी आईसी के साथ है वो देखने का तरीका मैं बताऊंगा पहले कौन सी पैनल आईडी की आईसी है जो प्रोसेसर को यह इन्फॉर्मेशन दे रही है कि इसमें पैनल सही है यह है हमारी पैनल आईडी ठीक है यह मैंने आईसी निकार लिए पर हमारे पास यह प्रोग्रामर सॉकेट है ठीक है तो आईसी पे लिखा हुआ है 4G32 ठीक है इसकी पेन कमार्क है यह दोनों आईसी सामने उने चीए और यहां पर आप देख सकते हैं मैंने डेटा केबल PC के साथ कनेक्ट कर दिया है ठीक है नीचे और इसका ड्राइवर हमने इंस्टॉल किया हुआ होगा तभी यह प्रोग्रामर डिटेक्ट हो पाएगा वरना स्मार्ट के लिए हमने IC को प्रोग्रामर सॉकेट पर लगा रखा है और ये प्रोग्रामर का इंटरफेस ओपन किया है उसके बाद हमें सबसे पहले स्मार्ट आइडेंटिपाई दबाना है IC सिलेक्ट कर लेनी है 24C32 24 इसकी सिरीज है कोई भी EPROM होती है उसकी सिरीज नंबर होता है 24 उसके बाद जो लिखा हुआ होता है वह मेमोरी साइज होती है तो हमको 32Kb लेक्ट करना है और O.K करना है किता हूँ ठीक है यहां पर read कर रहे हैं हम और एक folder के अंदर इसे save कर देता है एक test folder ठीक है यहाँ पर मैं इसे save कर देता हूँ और इसकी data buffer चेक कर लेता है तो देखो data buffer में T420H लिखा हुआ है इसका मतलब यह है कि panel number पूरा है नहीं इसके वज़े से यह five time में नहीं गया क्योंकि panel number था और यहां भी कुछ data होते जो sony company motherboard की जो प्रोसेसर है उससे connect करने के लिए कुछ information अंदर डाल देती है ताकि प्रोसेसर यह चेक कर पाए तो यह सारी चीजे चेक कर पाए प्रोसेसर इसलिए five time में नहीं गया लेकिन पैनल नमबर पूरा नहीं था इसलिए update मांग रहा था ठीक है तो अभी हमें क्या करना है इसमें हम तो अभी okay करके बाहर आ जाते हैं और okay software इसमें write करना है ठीक है तो open कर लेते हैं ठीक है देखो यहां पर आपको वह panel id लेनी है जो okay software हो जिसमें okay open कर लेते हैं राइट करना है कि बफर हम जब देखते हैं तो इसमें पैनल नमबर पूरा आ गया अगया हुआ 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 हाँ पहुआ हुआ हुआ है जर सकता है झाल झाल झाल